दोस्तों, मैं doctor Sunil Tanvar, consultant ENT specialist and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, स्वागत है आपका फिर ईयर केयर अवेयरनेस प्रोग्राम। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे ईयर केयर अवेयरनेस प्रोग्राम में बड़ी ही एक कॉमन समस्या ear wax. क्या है ear wax, क्यों होता है, क्या इसके कारण हैं और क्या इसका ट्रीटमेंट है। But before to just discussion in detail about the ear wax, हम uh, पहले ये जानेंगे कि क्या है ईयर uh, के पार्ट्स एंड क्या ईयर का नॉर्मल फंक्शन है। सो, दोस्तों, जो गॉड ने अपना जो हियर, जो अपना ईयर बनाया है वो बनाया है just to provide hearing to the body, अपनी बॉडी को अपनी सुनाई देने के लिए। And second function of the ear just to make balance of our body, जो अपनी बॉडी है उसका बैलेंस बनाना। सो, अपनी बॉडी को हियरिंग देना और अपने शरीर का बैलेंस बनाना, ये दोनों जो है अपने ईयर के फंक्शन होते हैं। नाउ दोस्तों, जो अपना ईयर के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, मुख्यतः अपना जो ईयर है वो तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, outer ear, middle ear और इनर ईयर। इनर मोस्ट ईयर जिसके अंदर पूरा अपना अंदर का सुनाई का सिस्टम होता है, लाइक जैसे एक गाड़ी का इंजन होता है। And middle ear and outer ear दोनों के बीच में एक बहुत पतली लेयर होती है जिसको tympanic membrane और नॉर्मली लैंग्वेज में पर्दा बोलते हैं। सो, जो ये पर्दा है ये जो अपना जो मिडल ईयर है एंड इनर ईयर को प्रोटेक्ट करके रखता है and divide the outer ear and the middle ear in two parts. Outer ear की आउटर बाहर की तरफ ये एक पिन्ना होता है। सो नॉर्मली सिस्टम क्या होता है कि व्हेनेवर we speak, जब अपन बोलते हैं वो पूरी आवाज़, वो पूरी साउंड ये पिन्ना कलेक्ट करके अपने इस कैनाल, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में देता है। कैनाल के आगे अपना जो पर्दा होता है ये सारी आवाज़ वहाँ पर्दे पे स्ट्राइक होती है। जब वो आवाज़ पूरी उस पर्दे से टकराती है तो वहाँ पे कंपन क्रिएट होते हैं, जैसे जब अपन पानी में पत्थर मारते हैं और उसमें कंपन बनते हैं। सो ये जो कंपन होते हैं, इन कंपन को अपना जो मिडल ईयर होता है उसमें अपने शरीर की सबसे छोटी बोन होती है तीन, मैलियस, इंकस और स्टेपिस, उसके थ्रू एक नर्व होती है इनर ईयर के अंदर, और वो नर्व अपने ब्रेन को लेके जाती है। ब्रेन जो सिग्नल्स गए, जो कंपन गए, उनको इंटरप्रेट करता है एंड then we reply, अपन उस चीज़ का जवाब देते हैं। सो, ये एक नॉर्मल हियरिंग का सिस्टम होता है। सो, इस पूरे सिस्टम में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की प्रॉब्लम्स होती हैं। हो सकता है outer ear के अंदर प्रॉब्लम हो, हो सकता है वैक्स की प्रॉब्लम हो, हो सकता है discharge की प्रॉब्लम हो, हो सकता है जन्मजात विकृति प्रॉब्लम हो, हो सकता है कि अंदर कोई कैंसर हो। ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की ईयर की प्रॉब्लम्स हैं। बट आज जो हम इन सब में एक जो कॉमन समस्या है ear wax, उसके बारे में ईयर केयर अवेयरनेस के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे। सो, दोस्तों, सबसे पहले अपने को ये जानना है क्या है ear wax, क्यों बनता है ये ear wax. सो, दोस्तों, जो ear wax है, ear wax एक येलोइश मटेरियल है जो अपनी एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल, जो बाहर का जो ईयर है उसके अंदर जो सीबेशियस ग्लैंड्स होती हैं उसका एक सीक्रेशंस होता है। नाउ क्या फंक्शन है ear wax के, क्या ear wax बनना ज़रूरी है या नहीं? सो, दोस्तों, ear wax बनना ज़रूरी है because ये ear wax जो है वो lubricated करता है, क्लीन करता है एंड प्रोटेक्ट करता है। ये जो अपना ईयर जो कैनाल है उसको प्रोटेक्ट करता है, lubricated करता है। एंड जब इसके अंदर कोई भी बाहर से लाइक जब बैक्टीरिया, डस्ट, फंगस, तो इन सबको वो ट्रैप करता है और इनके जो हार्मफुल इफेक्ट है उससे अपने पर्दे को बचाव करता है। एंड दूसरा, जैसे ईयर में पानी गया एंड इसके लुब्रिकेशन इफेक्ट के कारण पानी वापस बाहर आ जाता है। But if someone have not the ear wax, जिसके ear wax कभी नहीं बनता, that is also a disease. उसमें क्या होता है कि जो ear wax नहीं बनता तो उसके अंदर पानी गया and water accumulate inside the canal and that patient है मोर प्रोन टू infection, उसमें infection होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। सो ear wax एक फिजियोलॉजिकल बॉडी का नॉर्मल सिस्टम है। अगर किसी के ear wax अत्यधिक मात्रा में बनता है तो कभी उससे घबराए नहीं, उसका भी एक रीज़न है जिसको अपन आगे डिस्कस करेंगे। So second thing about the ear wax, दोस्तों क्या कारण है अत्यधिक मात्रा में ear wax बनने की और अंदर कैनाल में ear wax इकट्ठा होने की? सो, दोस्तों, इसके जो कारण हैं इनको अपन दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। हो सकता है फर्स्ट is congenital, किसी के कान के अंदर जन्मजात कोई विकृति हो, लाइक बहुत सारे लोगों के ईयर का पूरा डेवलपमेंट नहीं होता, एक हल्का सा पार्ट का ही कैनाल का बना हुआ है, या जो ईयर की जो कैनाल है, कान का जो बाहर का जो कैनाल है वो नैरो है, ठीक है ना। तो इन सब जन्मजात कारणों से भी ear wax पूरा बाहर नहीं निकल पाता तो एक्यूमुलेट हो जाता है। दूसरा एक्वायर्ड, जो बाद में, like if a person use the excessive earbud, excessive earbud, pin, key, so जब वो पूरे दिन भर बार बार यूज में लेता है तो इसमें क्या है कि जो वैक्स यूजुअली क्या है, वैक्स बनता है बन के, और नॉर्मली क्या है कि यहाँ बाहर के जो है मार्जिन्स कैनाल पे आता है और अपन उसको क्लीन करते हैं। But if a person use the excessive earbud, keys, pens, pencils, then what happened, ये जो बाहर आया हुआ ear wax है मार्जिन पे वो वापस इनसाइड चला जाता है and then accumulate more and more, more and more, वो उसके चारों तरफ जमा होता जाता है। So that is the common cause of the ear wax accumulation. दूसरा, if a person have excessive hairs, बहुत सारे बाल हैं ईयर के अंदर, वो भी एक कारण होती है। Third, a person that use the hearing aid और ईयर प्लग जो बहुत ज़्यादा यूज में लेते हैं, उनके भी ear wax की समस्या होती है। Then another important cause, if a person have the skin problem, अगर वो स्किन की कोई प्रॉब्लम है और वो स्किन का कोई ट्रीटमेंट ले रहा है, उस पेशेंट के भी क्या है, नॉर्मल उसका फिजियोलॉजी डिस्टर्ब होके ear wax अंदर कैनाल में एक्यूमुलेट हो जाता है। सो दोस्तों, ये कुछ कॉमन कारण हैं जिससे अत्यधिक मात्रा में ear wax बनता है और एक्यूमुलेट होके ईयर को ब्लॉक कर लेता है। So third important thing, what's the symptoms of the ear wax, कैसे हम पहचानें कि मेरे को ear wax की प्रॉब्लम है। So there are some common symptoms of the ear wax, like itching in the, frequently itching in your ear, आपको बड़ी बार बार ईयर में खुजली हो रही है, that means may be wax हो सकता है। Then infection, बहुत बार ear wax के कारण बारिश के मौसम में वो ear wax की नमी के कारण उसमें फंगस का डेवलपमेंट हो जाता है। So you have a some discharge from the ear. Third important thing, gradually you have the decreased hearing. Continue क्या है, आपको धीरे धीरे सुनाई, पेशेंट कहता है सर पहले तो ठीक सुनाई देता था पर आजकल मेरे को कम, but because ear wax gradually बढ़ता है, सो वो ग्रेजुअली आपकी सुनाई को कम कर देता है। So like itching in the ear, discharge और infection in the ear, gradually decrease of the hearing, and another important, if you feel ringing sound in the ear. आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों के पेशेंट कंप्लेन करते हैं, सर मेरे ईयर में रिंगिंग साउंड लाइक जैसे लाइक बज लाइक कुछ साउंड्स आते हैं। सो मेडिकली लैंग्वेज में इसको बोलते हैं टिनाइटिस।
So whenever you alone, जब आप अकेले में होते हो तो आपके ईयर में एक साउंड आएगा, उसको टिनाइटिस बोलते हैं। दैट मे बी उसके और अदर कारण भी होते हैं, but wax is the commonest कारण। And another important symptoms is sense of fullness. ऐसे कान में लगेगा कि कान बारी बारी हो रहा है, so sense of fullness. And sometimes when a patient have a excessive wax, then, uh, patient develop the vertigo, उसको चक्कर भी आ सकते हैं। सो दोस्तों, these are common reason, common symptoms of ear wax. Now the last, how we treat it, क्या इसका समाधान है और क्या इसका ट्रीटमेंट है। सो दोस्तों, first some, uh, house remedies treatment like baby oil है, सरसों का तेल गर्म करके डालना है, हाइड्रोजन परऑक्साइड डाइल्यूट करके, ये सब चीज़ें ear wax के लिए ट्रेडिशनली डाली जाती हैं ईयर के अंदर, और कम से कम तीन चार ड्रॉप डाल के पाँच से दस मिनट अपन ईयर को, अ, यूँ वेट करते हैं, और वो यूजुअली अगर क-, कम वैक्स होता है तो वो डिसलाइज हो जाता है। बट अगर इससे रिलीफ नहीं होता है then we go for the medically treatment. अपन जो ENT specialist जहाँ पे उसकी सुविधा है वहाँ पे अपन जाते हैं। So first, uh, they examine the ear कि ईयर में जो वैक्स है वो उनके पास एक उसका एक इंस्ट्रूमेंट है, that is the otoscope और एंडोस्कोप, जिससे we can make a diagnosis कि either this wax is impacted, अंदर फंसा हुआ है या नहीं, नॉर्मली वैक्स है, तो they prescribe some ear drops. वो ईयर ड्रॉप्स क्या करती हैं, उसको डिजोल्व करती हैं, उसको ear wax को क्या है डिजोल्व करती हैं, और वो धीरे धीरे क्या है डिसलोज हो जाता है, बाहर हो जाता है। बट समटाइम्स वो पूरा डी-, अ, ear wax बाहर नहीं आता, डिजोल्व नहीं होता, बिकॉज वो अंदर फंसा होता है, इम्पैक्टेड होता है। So second, uh, one important treatment that is also ear irrigation. Ear irrigation में क्या किया जाता है, एक हाई फ्लो, एक प्रेशर करके फ्लूइड का, और एक सिरिंज से ईयर के अंदर प्रेशर दिया जाता है। उससे क्या है, जो वो वैक्स है वो बाहर आ जाता है। But, uh, this method, uh, this method is not good. Uh, sometimes when a patient have a hole, कई बार क्या है पेशेंट tympanic membrane पर्दे में उसको होल होता है, तो इस मेथड से क्या है वो जो हाई फ्लो प्रेशर जेट जो वाटर का उसके होल से अंदर जाता है, then patient feel a sudden vertigo, उसको चक्कर आ जाते हैं, and, and this method is not comfortable. But traditionally जहाँ पे फैसिलिटी नहीं होती अभी भी इसको यूज में लिया जाता है, जिससे क्या है ear wax बाहर आ जाता है। The third, that is the most diagnostic and the most comfortable to the patient for cleaning of the ear wax, that is the endoscopic suction method.
दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये एंडोस्कोपिक सक्शन जो मेथड है, इसमें एक एंडोस्कोप होता है जिसको दूरबीन बोलते हैं, टेलीस्कोप होता है 2 मिलीमीटर का, वो ईयर में डाला जाता है and we can see in a monitor. एक मॉनिटर पे पेशेंट भी देख सकता है, अटेंडेंट भी देख सकता है, डॉक्टर भी देखता है and under magnification what going on, क्या हो रहा है। और उसको एक वैक्यूम होता है, एक सक्शन होता है, कंट्रोल, उससे उसको पूरे को पुल कर लिया जाता है। That is the best. Another uh, import, uh, important thing, another uh, advantage by this method, we can make a diagnosis. अपने को अंदर का जो tympanic membrane है वो कंप्लीट विजुलाइज हो जाता है और अपन उसमें ये भी देख सकते हैं कि इसमें कहीं होल तो नहीं है, इसमें कोई और कोई पुराना फॉरेन बॉडी तो नहीं पड़ा हुआ, इसमें कोई और कोई पैथोलॉजी तो नहीं है। So we complete make a diagnosis. So अगर आपके जहाँ पे अगर आपको ये प्रॉब्लम है, जहाँ पे ये सुविधा है एंडोस्कोपिक सक्शन क्लीनिंग की, वहाँ पे आपको जो है बेटर है। उससे क्या है, आपको सेटिस्फेक्शन रहता है कि पूरा वैक्स क्लीन हो गया एंड आपको अननेसरी जो है वो प्रॉब्लम भी नहीं होती ईयर में। दोस्तों, एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, वो अपने को अच्छे से दिमाग में रखनी चाहिए। Ear have a self cleaning system. You know, God ने जो अपनी बॉडी बनाई है बहुत सोच समझ के बनाई। Ear have a self cleaning system. Ear wax बनता है, अंदर लेयर बनाता है, प्रोटेक्ट करता है और बाहर अपने आप आ जाता है। So you never use excessive like the sharp object, earbud, pin, these all are the commercial things. No need to clean more and more and again and again. So दोस्तों, आई होप कि ये जो ear wax के रिगार्डिंग जो आपको इंफॉर्मेशन है वो यूज़फुल होगी and you just share this information with your colleagues, with your relatives and with your friends, just, just to create a awareness in the, uh, the, the society. And uh, next फिर मिलेंगे regarding in ear care awareness program में next ear care problems के टिप्स को लेके। एंड दोस्तों, if you want the more information then you can log in my website JaipurDoorbeenhospital dot com and my Facebook page. And आज ही आप uh, जो जयपुर दूरबीन हॉस्पिटल का यूट्यूब पेज है वो सब्सक्राइब करें एंड then दी गई बेल आइकॉन को प्रेस करें, so you can get the further notification for the more informations, for the more videos. And if you want the more then you can put the your questions there, so आपको अप, uh, अपना जो है रिप्लाई आपको मिल जाएगा। Thank you.